आज हम ये डिज़ाइन सीखेंगे। ये डिज़ाइन दो कलर का डिज़ाइन है और ये डिज़ाइन बनाने को भी बहुत आसान है। इसे आप लेडीज़ कार्डिगन, babyset किसी में भी आप लगा सकते हैं। अब हम डिज़ाइन शुरू करते हैं। इतना मैंने ये फंदे लगा के रखा है। अब हम शुरू करते हैं। शुरू में एक फंदा हम ऐसे ही उतारेंगे और एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच उल्टा बुनेंगे और धागा पार को करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच सीधा बुनेंगे। इसमें पाँच का मल्टीपल फंदे लगाना होता है। धागा अपनी तरफ करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच उल्टा बुनेंगे। धागा पार को करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये पाँच सीधा बुनेंगे। धागा अपनी तरफ लाएंगे। ये लास्ट का एक फंद, दो फंदे बच गए, इसको ऐसे ही बुनेंगे। एक सिलाई कंप्लीट हो गया। दूसरे सिलाई में हम अंदर से बुनेंगे। ये पूरा उल्टा उल्टा बुनेंगे, उल्टा हर एक जैसा बुनते हुए जाएंगे। धागा अपनी तरफ रख के उल्टा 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 बुनते हुए एक सिलाई कंप्लीट करेंगे ऐसे। ये दूसरा सिलाई हमने कंप्लीट कर दिया। तीसरे सिलाई में एक फंदा तो ऐसे ही उतारेंगे और ये पांच उल्टा बुनेंगे।
दो, तीन, चार, पाँच। पाँच उल्टा बुनेंगे और ये पाँच सीधा है, एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच सीधा को यहाँ दो को एक साथ लेंगे, ये एक, दो, इसको एक साथ लेंगे और इसको ऐसे बुनेंगे। ऐसे धागा अपनी तरफ़ लाएँगे, यहाँ दो को एक कर दिया, और यहाँ एक बंदा यहाँ से बढ़ाएँगे ऐसे, यहाँ एक, दो, तीन हो गया। धागा अपनी तरफ़ लाएँगे, अब ये दो फंदे को एक कर देंगे ऐसे ऐसे, ये यहाँ दो जाली आएगा, एक यहाँ से कटेगा, एक यहाँ से कटेगा। ये पांच फंदे हो गया, एक, दो, तीन, चार, पाँच। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक, दो, तीन, चार, ये पाँच। धागा पार को करेंगे, फिर थोड़ा वही दो का एक कर देंगे ऐसे। धागा सिलाई यहाँ से लगाएंगे ऐसे ऐसे, धागा अपनी तरफ लाएंगे और ये ऐसे धागा अपनी तरफ, ये दो का एक कर देंगे। ये पांच फंदे का है, देखो दो जाली निकाल रहा है, दो यहाँ, एक यहाँ से, एक यहाँ से कटता है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच फंदे हो गए। एक एक उल्टा बुनना है और ये लास्ट का फंदे ऐसे बुनना है। बस ये ये तीन सिलाई का डिज़ाइन है, तीन सिलाई, ये डिज़ाइन कंप्लीट हो गया। अब हम दूसरे दूसरे धागा, ये एक धागा ये इससे हमने बना दिया। अब दूसरे इस धागा को लगाने के लिए हम अंदर से लगाएंगे, यहाँ बैक साइड से। ये देखो ये सिलाई ऐसे फंसाएंगे और ये दूसरा धागा लगाएंगे। मतलब फ्रंट साइड से नहीं लगाना है, ये बैक साइड से लगता है धागा जब दूसरा धागा यूज़ करते हैं ऐसे। अंदर से वही ऐसे उल्टा बनाते जाना है पूरा सिलाई। ऐसे करके धागा को एक सिलाई कंप्लीट हो गया। ये पांच उल्टा आएगा शुरू में, जैसे हम पहले बना रहे थे, दो, तीन, ये चार, ये पाँच। इस पर हमने कुछ नहीं करना है, ये पांच फंदे ऐसे सीधा बुनना है। एक, दो, तीन, चार, ये पाँच। पाँच सीधा बुनना है। ये एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये पाँच उल्टा बुनना है, ये पाँच सीधा बुनना है। दो, तीन, चार, ये पाँच। और धागा अपनी तरफ़ करना है, ये ये एक सिलाई हमने जैसा है वैसे बनाया, पाँच उल्टा, पाँच सीधा, पाँच उल्टा, पाँच सीधा करके अंदर से वही रिपीट होगा। ये उल्टा ही बुनेंगे पूरा सिलाई ऐसे। एक, दो, तीन, चार, ये पाँच उल्टा आएगा, धागा पार करो। अब ये दो फंदे एक साथ लेना है, बस ये डिज़ाइन है कि मतलब एक सिलाई में सिंपल बुनना है, जैसा है पाँच उल्टा पाँच सीधा करके। फिर तीसरे सिलाई में जब आएँगे तब हमने ये जाली निकालना है ऐसे, ये ऐसे। पाँच उल्टा, तीन, चार, पाँच, धागा पार को ये दो को एक साथ लेना है ऐसे, एक ये जाली लगा के धागा अपनी तरफ़ लाना है और इसको ऐसे बुनना है। जो एक यहाँ कट गया यहाँ से पड़ के पूरा हो गया, ये ऐसे पड़ा के धागा अपनी तरफ़ लाना है। और ये दो फंदे को एक साथ बुनना है ऐसे ऐसे, मतलब पांच फंदे का पांच फंदे बन जाता है ऐसे। बस ये है हमारा डिज़ाइन और ये बहुत ही प्यारा डिज़ाइन है और बहुत ही आसान डिज़ाइन है। अब ये इसके बाद फिर ये ये वाइट वाला कलर बिठाना होता है। अब ये ये ख़त्म होने के बाद फिर अंदर से फिर वही रिपीट होगा इससे, ऐसा करके ये डिज़ाइन पूरा डिज़ाइन बन के ये मैंने babyset बना के रखा है ऐसे।